चलती ट्रेड में एक लड़का मुझे बहुत देर से देख रहा था और फिर जैसे ही रात हुआ वो अचानक मेरे पास आया और मेरा हाट पकड़ कर मेरे साथ नमस्ति दोस्तो मेरा नाम जानवी है और मेरे उम्र 20 साल है उस वक तभी अभी मेरी नहीनी साधी हुई थी और मैं दिखने में बहुत ही गोरी और खूबसूरत थी और नहीनी साधी के बाद तो लड़कियां की खूबसूरती पर चार चान लगी जाता है मेरे भी चैरा बहु तो वो कहने लगी बेटा तुम कुछ दिन के लिए घर पर आ जाओ मेरा मन भी नहीं लग रहा है मैं बोली ठीक है मम्मी मैं इन से पूछ के बताती हूँ और पिर जब मैंने अपने पती को कॉल किया तो वो आपिस में थे उन्होंने कहा जाओ बेबी वो मम्मी है आपकी मैं कौन होता हूँ रोकने वाला लेकिन वो बोले बेबी मैं आपके साथ नहीं जा पाऊंगा क्योंकि छुट्टी नहीं है क्योंकि पिछले हफते ही चार दिन के चुट्टी ले लिया था तुम्हें तो पता ही है इसलिए इस महीं ने अप छुट्टी नहीं मिल पाएगा मैं पोली कोई बात नहीं फिर उन्होंने मेरी ट्रेन की टिकट करा दी स्लीपर ट्रेन में तो मुझे कोई भी दिक्कत नहीं था मैं आराम से चली जाती हूं और आ भी जाती हूं उस दिन मैंने एक रड कलर की साड़ी पहनी हुई थी जिसका ब्लाउस थोड़ा डीप था और आए का ये ट्रेन और फिर में बैठूंगी मेरे बगल में एक लड़का था देखने में बहुत स्मार्ट तो नहीं था लेकिन सरीर से लंबा चोड़ा था उसको देखने से लग रहा था जैसे कि ये जिम जाता हो खेल वो मुझे बहुत देड़ से देखे जा रहा था मतलब हरे बात है ये मुझे ऐसे क्यों देख रहे लेकिन वो बहुत हैराण और परेसान भी लग रहा था उसके सर से पसीने बी टपक रहा था वैसे तो गर्मी था लेकिन इतना भी नहीं कि पसीना आने लगे क्योंकि हरी स्टेशन पर बहुत अच्छे अच्छे पंके लगे हुए थे ये सब देखकर भी मैं उसे कुछ ना बोली और फिर इतने देर में ही ट्रेन आ गया मैं ट्रेन में बैटी तो मुझे पता चला कि उसका भी S2 में सीट नंबर 31 है तो बिल्कुर जस्ट मेरे सामने ही था और कब से मुझे ही देख रहा था उस वक्त रात का समय था और ट्रेन भी अपनी रफ्तार पर चल रहा था वो लड़का मुझे बहुत अजीब तरस से देख रहा था कभी नीचे देखता तो कभी उपर देखता अब मुझे बहुत चिड़ होने लगा उसे देखकर मैं सोची की मैं उसे जाकर पूछ लूँ क्या कि तुमारे घर में कोई मा बहन नहीं है लेकिन फिर मैं सोची क्या तवासा बनाना कुछ बोलेगा तब इसको बताती हूं लेकिन वो कुछ बोली नहीं रहा था फिर उसने देखा कि सब लोग धीरे-धीरे सोने लगे हैं तो वो मेरे पास आकर मेरी सीट पर बैठ गया क्यूंकि उसके सीट बीच वाली थी और मेरी सीट नीचे वाली थी तो उसने कहा कि मुझे भी सोने का दिल नहीं है इसलिए थोड़ा मैं बैठ जाता हूं उस वक्त साम हो रहा था मैंने कहा कि ठीक है कोई बात नहीं इतना बोलकर मैं अपना फोन चलाने लगी और अपने पती से बात कर रही थी कि मुझे सीट मिल गया है और मैं बैठ गई हूं उन्होंने कहा कि अच्छी बात है तुम्हें एक बार मम्मी को भी कॉल करके बता देना मैं बोली अरी हाँ ये तो मैं भूली गई थी अच्छा चलो मैं आपसे बाद में बात करती हूं पहले मैं अपनी मम्मी को भी बता देती है यहां मैं ट्रेन में बैठ गी फिर मैं उनका मैसल छोड़कर मम्मी को फोन लगाई और मैंने कहा कि हां मम्मी मैं सीट पर बैठ गी हूं और अराम से कल सुबह तक पहुंच जाओंगी आप टेंसर मत लेना वो लड़का फिर मुझे देखने लगा कि कल सुबह तक मतलब यहां रात भर रुखेंगी और उसके चेहरे पर थोड़ा मतलब तसलिर जैसा कुछ दिख रहा था फिर मैं जैसे ही मम्मी का फोन रखी तो उसने कहा कि अच्छा आप कल सुबह उतरेंगी क्या मैंने कहा कि हाँ क्यों क्या हुआ उसने कहा मुझे भी कल सुबह उतरना है वैसे आप कहां जा रहे हो मैंने कहा कि मैं तो कानपुर जा रही है और तुम उसने कहा कि मैं लखनओ नहीं उतर जाओंगा मैंने कहा कि अच्छा सही है हाँ लखनौ कानपुर से जादा दूर भी नहीं है फिर ऐसे ही उससे मेरी थोड़ी बाते होना सुरू हो गई और वो भी मुझसे बात करने लगा धीरे धीरे उसने मुझे पूझा की आपके घर में कौन कौन रहता है वगरा वगरा मैंने ये सब बात उसको बताना जरूरी नहीं समझा इसलिए मैंने कहा की आपको इससे क्या मेरे घर पर कोई भी रहता हो आप अपने काम से मतलब रखे उसने कहा की अरे आप तो बुरा मान गई मुझे माफ कर दीजी आप मुझे गलत समझ रही है लेकिन मैं इस टाइब का लड़का नहीं हूँ जैसा आप मुझे समझ रही है मैंने कहा की मैं किस टाइब का समझ रही हूँ तुम्हें कैसे पता और अगर तुम कुछ गलत कर रहे होगे तब ही तो मैं तुम्हें गलत समझ रही हूँ तो वो समझ गया कि वो मुझे बार-बार घूर रहा था, मैं उससे वही कहना चाह रही हूँ, फिर दीरे-दीरे सामते रात हुआ और हमने खाने का ओर्डर किया, वो भी खाने का ओर्डर किया, अभी तक वो नीचे ही बैटा था, फिर खाना-खाने के बाद मैंने उससे कहा कि अब ही आप उपर चले जाओ क्योंकि अब मुझे नीन दा रही है मुझे भी सोना है उसने कहा कि मैडम प्लीज आप बुरा ना मानो तो आप उपर चले जाओ आप सो जाना मुझे तो नीन दा रही है मैं बहुत जाना ही परिसान हूँ मैंने का क्यों क्या हुआ तुम्हें कोई बात है बताओ मुझे भी उसने कहा कि वो मेरी मा की तबर्द बहुत खराब है इसलिए मैं लखनो जा रहा हूँ कुछ पैसे के इंतिजाम में अब देखिये क्या पता मुझे मिल जाए मैंने कहा क्यों तुम जॉब नहीं करते तो फि सबको सिर्फ मतलब से ही मतलब होता है अगर तुम्हारे पास पैसे हैं तब ही वो पूचेंगे नहीं तो वो भी तुम्हें अंगुठा दिखा देंगे फिर वो बोला आप तो बिल्कुल ठीक कह रहे हो फिर वो मेरे पास आकर उसने मेरा हाथ पकड़ लिया मैंने उसकी गा आप मुझे इतना गलत क्यों समझ रही है यह देखिए मैं अपनी मा को अभी वीडियो कॉल करके दिखाता हूं उनकी तबिद कितनी खराब है मैंने का कि अच्छा लगाओ फिर इसी बात पर मैं भी देख लू जरा तुम्हारी मा की तबिद खराब है कि नहीं फिर उसने अ मैडम बहुत अच्छी है इनका दिल बहुत ही अच्छा है उन्होंने मुझे कहा कि अपनी मा को दिखाओ मैं उनसे बात करना चाहती हूं थोड़ा मम्मी को दिखाना फिर वो अपनी मम्मी को दिखाई तो उनकी तबिद बहुत ही खराब थी वो विचारी बहुत ही विमार पड़ी हुं थी, फिर मैंने कहा कि मुझे माप कर दो, उसने तुरंट फोन कट किया, और मैंने कहा मैडम कोई बात नहीं, होता है ऐसा, अजनबी पर कौन बिस्वास कर पाता है, आजकल तो लोग अपने पर ही बिस्वास नहीं करते, तो ये तो मैं अजनबी हूँ, फिर धीर मैंने कहा क्यों, मैं अपना नंबर तुम्हें क्यों दो, तुम्हारा दिमाग तो ठीक है न, मैं एक साधी सुधा ओरत हूँ, मैंने कहा कि मैं जानता हूँ, इसलिए तो मैं आपको बहन मानता हूँ, बहन बोला, और कोई भी अगर लड़की होती न आपकी जगह, मैं उसको बहन ही मानता, क्योंकि मैडम मेरी भी एक बहन है और मैं सब को अपनी बहन की तरह ही मानता हूँ, मैं जानता हूँ कि आज मैं कल को किसी बहन के साथ बुरा करूँगा, तो मेरी बहन के साथ भी बुरा हो सकता है, इसलिए मैं सब की रिस्पेक्ट करता हूँ, मैं बोली अच क्या भी नंबर रख लीजी मैं थोड़ी दिर सोची और मैंने सोचा कि यार ये अजनबी है पता नहीं पैसे लोटाएगा की नहीं क्या करेगा क्या नहीं कभी ये सही बात कर रहा है कभी गलत मुझे तो उसकी बारे में कुछ समझी में नहीं आ रहा था लेकिन फिर भी मुझ को अपनी सेलरी मिलते ही तुरंत लोटा दूँगा मैंने का अच्छा कोई बात नहीं ठीक है मैंने सोचा इसकी मा अभी बिमार है और इसको पैसे की जरूरत है तो क्यों ना दूँ मैं अभी मेरे पास पैसे हैं कल को मेरी हालत अगर खराब हुई तो आज अगर मैं किसी की म खुस हुई लेकिन मैं अपने मम्मी के यहां पर थी तो मैंने का मम्मी अब मुझे प्लीज मुझे जल्दी घर जाना है क्योंकि मैं इस कुछी में अपने पती के पास रहना चाहती हूँ और उनको भी मेरी जरूरत होगी क्योंकि मेरे पती अकेले रहते हैं तो कुछ भी हो तो वो सेलिबरेट नहीं कर पाएंगी अगर मैं रहूंगी तो छोटा सा पाटी भी हो जाएगी मम्मी ने कहा कि ठीक है बेटा अब तू पराई हो गई है और मुझसे ज़्यादा तुझे अपनी पती से प्यार है तो मैंने कहा कि मम्मी जब तक मैं यहां पर थी तब तक कि साधी हो गई है तो मुझे मेरी पती को भी देखना है ना वैसे आपकी तब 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 ठीक है आपने मुझे तो सिर्फ देखने के लिए बुलाया था मैं बाद में आपको पक्का आऊंगी और उनको भी लेकर आऊंगी उन्होंने कहा कि ठीक है बेटा जाओ और मेरे जल्दी आ गई तुम बहुत ही अच्छी लड़की हो मैं बोली यह सब तो मैं आपकी वज़े से इतनी अच्छी बन पाई हूँ फिर उसके बाद मेरे पती बोले पता नहीं आज मेरे बॉस मेरे उपर इतना महर्बान कैसे हो गए कि मेरी तुरंत अचानक से ही परमोसन हो ग पती बोले कि सायद वो भगवान ही होंगी तभी तो देखो तुमने उसकी मदद की और भगवान ने हमारी अमदनी और बढ़ा दिया हमें दूसरों की मदद जरूर करनी चाहिए तभी भगवान हमारी मदद करता है देखो ना आज हमारा कितना अच्छा प्रमोसन भी हो गय और फिर हम दोनों रात पोर डिनर पर भी गए थे दोस्तों इस कहाने को सुनाने का सिर्फ एक ही मकस्द था कि हमें जरूरत मन की मदद जरूर करनी चाहिए और हमें मन में ऐसा भाव नहीं रखना चाहिए कि हमें वापस कुछ मिलेगा या नहीं या फिर इसके बदले में मुझे कुछ मिलेगा या नहीं ये तो सब भगवान के हाथों में हैं उपर वाला चाहे तो हमें बना सकता है और वही चाहे तो बिगाड भी सकते हैं तो भगवान का नाम लेकर आप सबकी मदद जरूर करें और कहानी पसंद आये तो वीडियो को लाइक सेर और सबस्क्राइब जरूर करें मिलते हैं नए कहानी को लेकर तब तक इलिए आप सबका धनिवान